हलो फ्रेंड्स नमस्ता आप सवी को अपना प्यारा सा यूटूब चैनल डॉक्टरस वला में स्वागत हैं गाइच इस वीडियो में में बात करने वला हूं यह एक नवजात सिचा है जिसको राइस ट्यूब डालना है तो मैं इस वीडियो में बात करने वला हूं कि राइस ट्यूब सही तरीके से कैसे आप डालेंगे तो फैनली ये बच्चे आज इस बच्चा का जन्म हुआ है तो इनका तब्यद थोड़ा आस्वस्त है तो इस बच्चा का इस टमक टाइट है तो हम लोगो राइस्टुब डाना पड़ेगा ताकि कुछ कच्च्च पड़ेगा हो या बच्चा लेट इन पिया हो तो राइस्टु के तुम हम लोगो उस गंदीर को बाहर निकाल सकते हैं तो चलिए राइस्टु डाने का सबसे पहला सही तरीका आपको बताते हैं आपके पास एस्परीट होना चाहिए एस्परीट से कि इसके पाद अबको और नम्बर राइस में आ इसे हम लोग फिडिन त्यूब यह इंची त्यूब biggest urban a little और फिर को इसके लिए Алहा को रेडिडी रखना है आला भी मेरे पास होना चीह करे मेच्चा के सही तरीके से माप मेंजर कर लेना है कान से माउथ थक फिर माउथ से स्पामक तब जितना आमनों को जरूरी है उतना फिर आमनों डालेएगे कि इसके पाद सही तरीकर से आपको मैं दिखा रहा हूं कि कैसे डाला जाता है बच्चा को सर को इस धंग से पकड़िए और फिर इसको नाक से होते हुए और इस टमक रख पहुंचाना है जितना मुझ मेजर किये से उतना अध्यान रखना है कि यह मुझ के दूर वापस ना है ऐण जितना मुझ मेजर कें किया था यहिए अतना डाल जो गया है है मणको 5 एमिल सिरिंज लेना है 5 सिरिंज को चेक करने के लिए जो हम लोग लगा है वह सहीं लागा है वा लागा है यानिति इसमें इस राइस्टूं में एयर पुश करेंगे और रखेंगे अगर इसमें सांड सुनाई देगा इसका मतलब यह और यह फाइनली बिल्कुल शही लागा हुआ है हमको अच्छी तरह से आवाज सुनाई पारा है इसमें फिर हम लोग लिको बैंड से इसको फिक्स कर देंगे ताकि बच्चा अपने हाथ से इसको निकालना पाए तो इस ढंग से लिको पोर को हम लोग कट कर लेना है और फिर लिको पोर से अच्छी तरह से ना पे इसको फिक्स कर देना है इस डंग से खोल्ड करना है ताकि यह बच्चा निकाल नहीं पाए इसे घीच नहीं पाए कि इस बच्चा को राइस्ट्यूब हम लोग लगा चुके हैं और आई होब कि आप लोग राइस्ट्यूब लगाना ठीक है होंगे अगली वीडियो में तत्तो के लिए बाए लग यू थांक्यू फोर वाचिंग इस वीडियो अ